हलो दोस्तों नमस्कार आर्केट टेक्निकल में आपका स्वागत है आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं फ्रीज में लगने वाले फिल्टर का कारी फिल्टर क्यों लगा जाता है किसलिए लगा जाता है कैसे काम करता है सब कुछ टोटल इस वीडियो में बताने वाले है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना न बोलिएगा जैसा कि आप देख सकते हमारे पास एक फ्रीज का फिल्टर है पुराना सा फिल्टर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एक और नया फिल्टर भी लाया है इसमें आप देख सकते हैं इसमें दो पॉइंट बनाया है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे छोड़ा पतला है तो जब भी आप देखेंगे इसमें जो जिस तरफ पतला रहता उस तरफ कैपलेरी लगती है यहाँ पे आपका कंडेंसर लगेगा तो इसके अंदर क्या होता है कैसे कारी करता है सब कुछ टोटल बताने वाले हैं या वीडियो लास तक देखिएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके और सिलेकान की गोलियां होती है कि अगर मिप्त छानना या공रा करेंगे इसको काड कर दिखाएंगे तो आप इसके अंदर देखेंगे सिलेकान की जोटी- Ci embrace who यहां पर आप देख सकते हैं मैं फिल्टर को काट रहा हूं तो जैसा कि देख सकते हैं हमने फिल्टर को काट दिया इसके अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर से छोटे-छोटे छोटी-छोटी गोलिया निकल नहीं आप देख सकते हैं इसके अंदर छोटी-छोटी गोलिय दिखाई दरी हैं इस सिलिकान की इसको बोला जाता है सिलिकान की गोलियां फिल्टर के अंदर सिलिकान की गोलिया रहती है इसके अंदर आप देख सकते हैं तो इसके अंदर जालियां होती है तो एक क्या करता है जो इसके अंदर सिलिकान की गोलियां होती है नमी को और सोसित क तो आसोसित करती रहती है तो फिल्टर का कारुदा गैस को छानना तो फिल्टर जब भी लगा जाता है फिल्टर देखे बहुत से प्रकार के होते हैं फिल्टर बहुत प्रकार के होते हैं तो यहां पर देख सकते हैं किसी किसी में सिलिकान की गोलिया नहीं रहती हैं वहां फि तो यहां पर देख सकते हैं इसके अंदर जो भी जालियां सब तोटल आपको दिखाई दे रहा है ठीक है तो अगर फिल्टर का कार्य जब भी इसको लगाएंगे तो कि यहां पर देख सकते हैं यह जो फिल्टर का में कार उसको छानना तो अगर या वीडिय कौ Balaga हूग तो लाइकृस्क्राइब करना ना भोलूत आप